कि खड़ा मसाली जाने वाली इसके अंदर है आधना कलसूल प्याज उसका पेंसट बना के अंदर डाल रहे है वसके अंदर जा कि अधर यख़ त्यजिन太ants जाने वाले रिक करते की सबना ने डाल हमहीर का पानी है कि नदर मक्रकにはframes के अंदर जा पतेल आई जिसके अंदर आप मिसल बनाने वाले है तो आपको में पुरा प्रोसेस के आपको आप नाल रहें और यह जो मिसल है हमारा वह हम चुले के ऊपर बना रहे हैं कि अभी खड़ा मसले जाने वाले है प्रोपन बने देखे गरेवी है जो हम चुले के उपर बनाते है यह उसके अंदर जा रहे है उसके अंदर है अधरा फ्लसोन प्याज उसका प्पेस्ट बना के हम उसके अंदर डाल रहे है कि अंदर हम अभी सब मसाली डाल रहे हैं उसके अंदर जाने वाले हमारा एक खड़ा मसाला का पाउडर है उसके बाद मिर्ची है हलती है उसके अंदर जा रहे है करती है इसके अंदर हम कर लक्aktे के जाने शार जैंने उसके अंदर पाणी डाल रहे हैं है मसाला आप ओहरना जाएगा आ ड़र यह अजाया थो एक से यह वह लातएगा ओस से पर ऐसनला सभर में अबलेनिल ath verlे अबले जाम लगवकर 3 जारा क्षा popular या यहतर हमारा मिसल जो बन रहा है लगवकर 1200 प्लेट क swords tan movements हिस्लिक पत्रा प्लेट वाले वाले अखचिसे लिमे आश्कपर इसके बाद हम बाजरी법 पानी डाल देंगे पानी डालने के बाद हमारा बाजरे का आटा है उसको गूंद दिया है बाजरे काट का पानी जा रहा है वे इसके अंदर बाजरे काट के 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 ब कि अंदर अभी बठी का पानी है मिसल के अंदर जा रहा है जो पेस्ट है मिसल को इसी की बशे से आ रहा है लगो कि अभी आदा गंटा पकने के बाद तरी अलग हो जाएगा रास्सा अलग हो क्या जोश्काई लास्ट मिसल को पर हड़ा दन्याशन दाल मेंगे यह हमारा दो सब्सक्राइब का मिसल हमारा वे रेडियो हो चुकाई अभी आपको हम थाली दिखा रहे है सकologique के रेडियों का इसके बाद आपको थाली अभी मिसल का थाली वे जाए यहारा बढबक हां सब्सक्राइब प्राउट बाउल के अवा इसके बाद नायलन चे और जीरो नमर के अवा इसके अंदर आल रहे है यह लग एक सब्सक्राइब ने सब्सक्राइब कर रहे हूं हुआ है हमारा मिसल पाउ का पुरा फ्लैट रेडी है उसके अंदर आपको हम बता दे जो मिसल है हमने आपको दिखाया स्प्राउट से उसके अंदर यह 90 रूपीज का मिसल है उसके साथ हम देते दो पाउ एक पापड कांद निमो और दही यह 90 रूपीज में उसके बाद अनलिमिटेड रस्सा होता है वह जो रस्सा है चुले के ऊपर हमने बनाया वह उसके बाद यह तरी आती है और बाज्जा हमारे प्रोडुक्स है आपका यह हमारा गुड का जलेवी है गुड की चास्टने में बनाते है उसके बाद है यह हमा और अब इस सब रेड़ी हो चुका है फुरा है